Radhe Radhe to all of you, स्वागत है आपका। मैं हूं आपका दोस्त Akash Bajpai. आज जो आपकी सीरीज हमने स्टार्ट की थी इससे पहले Instant Horticulture SN Gupta की रिवीजन सीरीज, उस रिवीजन सीरीज में सबसे पहले हमने पूरी फ्रूट साइंस को ख़त्म कर दिया था, है ना, और साथ ही साथ आपकी वेजिटेबल साइंस को स्टार्ट कर दिया था। वेजिटेबल साइंस में टमाटो और पोटैटो कल्टीवेशन के वीडियो हम डाल चुके हैं, 12 से 15 मिनट के वीडियो हैं। उनमें है क्या जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मिसलेनियस पॉइंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनको हमने डिस्कस किया है। आज की वीडियो में BRINJAL और कैप्सिकम और Chili के बारे में देख लेंगे, फिर आपकी पूरी सोलेनेसी क्रॉप खत्म हो जाएंगी। इसके आगे अगर स्टार्ट करेंगे तो आ, कोल क्रॉप्स या जो ब्रेसिकेसी फैमिली के और भी क्रॉप्स हैं उनसे स्टार्ट कर देंगे। तो आपसे गुजारिश ये है कि लास्ट तक देखिएगा। इससे होता क्या है कि जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो आपको जानकारी लग जाएगी। बेसिक टू हाई पढ़ने के लिए agri coaching chandigarh पर Akash 5 अप्लाई करके किसी भी कोर्स में आप इनरोल करा लीजिए, आपको 5% का डिस्काउंट मिलेगा। और साथ ही साथ basic to high classes horticulture की और बीट साइंस की मेरे द्वारा आपको वहाँ पढ़ाई जाएंगी। ओके, चलिए शुरू करते हैं। बैंगन की अगर बात करते हैं तो बैंगन का जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है सोलेनम मेलोंजिना। इस कोशिश करिए कि मेरे साथ आप बार बार रिपीट करते रहें। क्या होता है? सोलेनम मेलोंजिना होता है और इसकी फैमिली होती है सोलेनेसी। ठीक है, उत्पत्ति स्थान की अगर बात करते हैं तो भारत जो बैगन है इसका उत्पत्ति स्थान माना जाता है भारत, यानी कि इंडो और बर्मा रीजन। ठीक है, और इंडो बर्मा रीजन कहाँ पे है? ये आपके ट्रॉपिकल जोन में आ जाता, जोन में आता है। तो अगर बैगन की बात करेंगे तो इसको ट्रॉपिकल जोन ओरिजिन के हिसाब से मान लेते हैं। ठीक है, आगे देखो, अगर इंडिया के देखेंगे तो इंडिया की सेकंड रैंक है बैगन के प्रोडक्शन में, और सबसे पहली रैंक किसकी है? आपके चाइना की है। ठीक है, आपका चाइना नहीं है, सॉरी, चाइना की है। ठीक, अगर बात करते हैं तो बैगन का जो बैगनी रंग होता है वो एंथोसाइनिन के कारण होता है। ये क्लास AFO के अलावा जो UPCATET या यूजी की तैयारी करते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि उनके हिसाब से ही बहुत छोटे-छोटे फैक्ट हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए वो बच्चे भी ध्यान से देखें। चलिए, अच्छा, बैगन में क्या होता है कि हेट्रोस्टाइल पाई जाती है। सर हेट्रोस्टाइल क्या होता है? जो स्टिग्मा होता है उनका डिफ-, जो शेप होता है काफ़ी डिफरेंट होता है, कोई काफ़ी बड़ी होती है, कोई काफ़ी छोटी होती है, है ना, इसीलिए बैगन में हेट्रोस्टाइल पाई जाती है। इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। साथ ही साथ अगर बात करेंगे कि बेंगो आपका जो BRINJAL है, इस BRINJAL में की जो रूट्स होती हैं उनमें एक खरपतवार यानी कि बीड पाया जाता है जिसे बोलते हैं ओरोबंकी। ओरोबंकी वैसे तो टोटल रूट पैरासाइट है और जितनी भी सोलेनेसी हैं सब में पाया जाता है। मेनली आपके जो जो टबेको होती है टबेको में पाया जाता है। ठीक है, साथ ही साथ सोलेनेसी फैमिली में ही बैगन आता है, तो बैगन में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट रोल किसके केस में, खुद के लिए है उसके, और हम लोगों के लिए नुकसानदायक है। अच्छा, अगर इसमें बीड कंट्रोल करना है, ठीक है, तो आप टू फोर डी है ना, इसका छिड़काव करिए। साथ ही साथ जो डार्क पर्पल कलर होता है, है ना, जितने भी आपके बैगन होंगे उनके अंदर डार्क पर्पल कलर होगा, उनके अंदर विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है। विटामिन सी का साइंटिफिक नेम क्या होता है? अस्कॉर्बिक एसिड होता है, और इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। सबसे ज़्यादा विटामिन सी कहाँ पाई जाती है? तो बारबाडोस चेरी में पाई जाती है। इसके अलावा आंवला में और गुआवा में पाई जाती है। चलिए, जो वाइट स्किन का बैगन होता है, सफ़ेद वाला, जो जिनको डायबिटीज़ की समस्या है उनके लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। साथ ही साथ अगर देखेंगे कि इसमें चार तरीके की स्टाइल पाई जाती है, जिस इसी इसी टाइप से इसको हेट्रो स्टाइल बोल देते हैं। तो इसमें जो लॉन्ग स्टाइल वाले फ्लावर होते हैं यहाँ, वो सबसे अच्छे माने जाते हैं, ठीक है। वहाँ पर फ्लावर जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा लगते हैं, लगभग सेवेंटी से एट्टी परसेंट तक। कौन से? लॉन्ग स्टाइल वाले। अच्छा, अगर बात करते हैं कि बैगन के अंदर विटामिन सी के साथ साथ विटामिन बी की मात्रा भी ठीक ठाक अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है, ठीक। अगर विटामिन बी की बात करेंगे तो बी कॉम्प्लेक्स होता है। बी वन का साइंटिफिक नेम क्या होता है? थायमिन। बी टू का राइबोफ्लेविन, बी थ्री का नियासिन और बी फाइव का पेंटोथेनिक एसिड। साथ ही साथ बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन होता है, बी सेवन का फोलिक आपका बायोटिन, इसे विटामिन एच बोलते हैं, बी नाइन का फोलिक एसिड और बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन। इस तरीके से आपको याद होना चाहिए। ओपनिंग ऑफ फ्लावर की बात करेंगे तो बैगन अगर समर सीजन की बात करें तो मॉर्निंग में early morning six to seven thirty यानी छः से साढ़े सात बजे सुबह की के टाइम इसमें फ्लावर खिलते हैं। अगर विंटर की बात करेंगे तो ग्यारह पंद्रह के आसपास इसमें फ्लावर्स आ जाते हैं। वाइट BRINJAL जो होता है डायबिटीज़ के लिए अच्छा माना जाता है, पेशेंट जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनके लिए अच्छा माना जाता है। वैरायटीज़ की बात करते हैं तो सिलेक्शन पर्पज़ की जो वैरायटीज़ हैं, यहाँ पर हर एक वैरायटीज़ को डिस्कस नहीं करेंगे, जो इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ उनको बताएंगे, ठीक है। बाकी वैरायटीज स्पेशल क्लास हम चलाते हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। हाँ, हमने कुछ ट्रिक भी इस पर डाली हैं। पूसा पर्पल लॉन्ग, पंत सम्राट, ये दोनों बैगन की वैरायटी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जो पंजाब चमकीला है ये भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है और इंपॉर्टेंट भी है। आज़ाद क्रांति और अर्का निधि, ये दोनों बैगन की वैरायटी है। अगर हाइब्रिड वैरायटी की बात करें तो पूसा बिंदु याद रखिएगा, पूसा बिंदु किसकी है? बैगन की है, ठीक है। और अर्का बिंदु किसकी है? प्याज की है। इंपॉर्टेंट है दोनों ही, है ना। इसके अलावा पूसा उत्तम किसकी है? ये भी बैगन की है, है ना। पब्लिक सेक्टर की बात करेंगे तो आज़ाद विजय और पूसा अनमोल तीनों बैगन की वैरायटी है और पब्लिक सेक्टर वैरायटी है। प्राइवेट सेक्टर में वरदान, निशा, सफल कैसे भी याद कर सकते हो। वैसे तो पेड बैच में अच्छे से याद करवाते हैं, यहाँ पे कम टाइम होता है, रिवीजन क्लास है, लेकिन याद कर सकते हो। जैसे कि शिव जी हैं, है ना, रात को क्या हुआ, किसी ने सफल, कोई वैशाली नाम की लड़की थी, उसने क्या किया, अच्छे से तप, तपस्या की, उसकी तपस्या सफल हो गई, तो शिव जी ने उसको रात में वरदान दे दिया, ठीक है, ऐसे याद कर लो। तो वैशाली हो गया, रात मतलब निशा, निशा हो गया, ठीक है, लड़की का नाम निशा रख दो। शिव जी ने कहा तो शिव हो गया, सफल तो सुफल हो गया, और क्या दिया, वरदान दिया तो वरदान हो गया, ठीक है। ये प्राइवेट सेक्टर बैठे ऐसे ही बना लिया करो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, फोमोप्सिस ब्लाइट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट या खतरनाक डिजीज लगता है, ठीक है। इसके रेसिस्टेंट जो वैरायटी है वो पूसा भैरव, पूसा अनुपम और फ्लोरिडा मार्केट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कौन सी है? पूसा भैरव, पूसा अनुपम और Florida market. Phomopsis blight and bacterial blight resistant variety जो है बैगन की वो पंत सम्राट है, ठीक है। फोमोप्सिस ब्लाइट और बैक्टीरियल ब्लाइट दोनों के लिए पंत सम्राट रेसिस्टेंट है।
इसके अलावा बात करेंगे, ठीक है, तो एफिड रेसिस्टेंट वैरायटी जो है अन्नामलाई है, इंपॉर्टेंट वैरायटी, इसको अलग से नोट कर लीजिएगा कि बैगन की जो अन्नामलाई वैरायटी है वो फोमोप्सिस ब्लाइट या कह सकते हो सॉरी एफिड रेसिस्टेंट वैरायटी है, ठीक है। एक्सट्रीमली अर्ली मैच्योरिंग वैरायटी जो है बैगन की वो पूसा पर्पल लॉन्ग है, ठीक। एक्सट्रीमली अर्ली कौन सी है? पूसा पर्पल लॉन्ग है, इंपॉर्टेंट है। डायबिटीज़ के लिए भाई हो ही गया। पूसा अंकुर नई वैरायटी है, ठीक। और अर्का आनंद जो है वो लॉन्ग ट्रांसपोर्ट, लॉन्ग ट्रांसपोर्ट के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। ये आपकी बैगन की खेती थी। एक बार इसको दो मिनट के अंदर रिवीजन करते हैं ताकि इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता सकें। साइंटिफिक नेम क्या है? सोलेनम मेलोंजेना है, फैमिली सोलेनेसी है, origin place Indo Burma region है। इंडिया की सेकंड रैंक है, किसके बाद? चाइना के बाद। एंथोसाइनिन के कारण इसका जो कलर होता है वो बैगनी होता है और जो ज़्यादा बैगनी होते हैं उनके अंदर विटामिन सी की मात्रा अच्छी पाई जाती है, ठीक है। वाइट कलर का बैगन डायबिटीज़ के लिए, डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए अच्छा होता है और बैगन के अंदर विटामिन बी की मात्रा भी ठीक ठाक पाई जाती है। ओपनिंग ऑफ फ्लावर की बात करेंगे तो छः से साढ़े सात के बीच जो टाइम होता है समर सीजन में और eleven to fifty, eleven fifteen जो है वो आपके विंटर सीजन में। हाँ, सीड रेट नहीं बताई, इंपॉर्टेंट थी। सीड रेट जो है इसकी हाइब्रिड जो बैगन होता है उसमें 200 ग्राम तक पड़ती है, यानी 200 ग्राम, और जो नॉर्मल बैगन होता है उसमें 300 से 400 ग्राम या 400 से 500 ग्राम मानी जाती है, ठीक है। वैरायटी हम बता चुके हैं, ठीक, एक बार इनको रिवीजन कर लीजिएगा। तो ये आपका बैगन हो गया, ठीक है। छोटे छोटे वीडियो रहते हैं ताकि आपको चीज़ें क्लियर रहें। अब एक बार मिर्च पर देख लेते हैं, ठीक। अगर इसको सब्सक्राइब वगैरह नहीं किया तो कर लो, अच्छा लगता है हमें भी। चलिए कैप्सिकम और चिली की अगर बात करते हैं तो बोटेनिकल नेम इसका होता है कैप्सिकम एनम और कैप्सिकम फ्रूटेंसिस। फैमिली की बात करते हैं सोलेनेसी होती है, ठीक है। और जितनी भी सोलेनेसी हैं उनके अंदर क्रोमोसोम 24 पाए जाते हैं, किसको छोड़कर? टबेको और पटेटो को छोड़कर। इनके अंदर कितने होते हैं सर? टबेको और पटेटो में 48 होते हैं। ओरिजिन प्लेस की अगर बात करें तो मैक्सिको इसका ओरिजिन प्लेस है। साथ ही साथ जो चिली और कैप्सिकम जो है दोनों एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं, आप जानते भी हो, ठीक है। साथ ही साथ जो इसके अंदर जो कैप्सिकम एनम होती है और फ्रंटेसिस होती है, इनमें कौन से फ्लावर पाए जाते हैं? इनके जो फ्लावर होते हैं वो वाइट कलर के होते हैं। कैसे होते हैं? वाइट कलर के। और जो कैप्सिकम प्यूवेंसिस होती है इसके फ्लावर कैसे होते हैं? पर्पल कलर के होते हैं, ठीक है। तो पर्पल कलर के फ्लावर पूछ सकता है, ये होते हैं कैप्सिकम प्यूवेंसिस में। और कैप्सिकम एनम और फ्रूटेंसिस में कैसे होते हैं? वाइट कलर के होते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं कि जो इंडिया है ये मेजर प्रोड्यूसर है किसका? प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और एक्सपोर्टर है किसका? चिली का, ठीक, याद रखना। साथ ही साथ अगर ड्राई चिली की बात करें तो ड्राई चिली में लगभग सिक्स परसेंट तक स्टाल्क होता है, ठीक, फोर्टी परसेंट पेरिकार्प होता है और फिफ्टी फोर परसेंट सीड्स होते हैं, ठीक है। सीड्स कितने होते हैं भाई? एक बैगन है उसमें फिफ्टी फोर परसेंट क्या है? सीड्स है, फोर्टी परसेंट पेरिकार्प है और सिक्स परसेंट स्टाल की मात्रा पाई जाती है, ठीक। चिली की बात करें, ठीक है, बैगन करें। अच्छा, इसके अंदर जो आपका एक वैरायटी है इसकी, ठीक, जो कि कलर एक्सट्रैक्शन के लिए यूज की जाती है, जिसका नाम है अर्का अबीर, ठीक, इंपॉर्टेंट है। अगर इसके सात ग्राम गुड क्वालिटी सीड को देखें, ठीक है, तो लगभग हंड्रेड प्लांट्स से सात ग्राम अच्छी क्वालिटी का सीड आपको प्राप्त हो जाएगा।
Chili में बाईडायरेक्शनल रूट सिस्टम पाया जाता है, साथ ही साथ इसके अंदर विटामिन सी की मात्रा भी अच्छी पाई जाती है। वैरायटी की अगर बात करेंगे तो कैप्सिकम की वैरायटी देख लेते हैं पहले, जैसे कैलिफोर्निया वंडर है, येलो वंडर है, गोल्डन वंडर है, बुल्लोज है, तो इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जो इसकी एक वैरायटी है स्वीट बनाना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो वैरायटी कैप्सिकम की है। क्या बोलते हैं? स्वीट बनाना बोलते हैं। सिलेक्शन की बात करेंगे तो गौरव बसंती और मोहिनी, अर्का लगा दो, ठीक है, अर्का गौरव बसंती और मोहिनी, ठीक है। पब्लिक सेक्टर में पूसा दीप्ति और पूसा और ग्रीन गोल्ड है। आगे देखते हैं इंडिया किसकी वैरायटी है, तो कैप्सिकम की वैरायटी है। और एक इंपॉर्टेंट वैरायटी पूसा मेघदूत या लौकी की भी है, और पूसा मेघदूत इस किसकी है, ये बैगन की भी है, ठीक है, जो पहली hybrid by public sector variety है, ठीक। Chili वैरायटी की बात करेंगे तो भाग्यलक्ष्मी इंपॉर्टेंट है, भाग्यलक्ष्मी, सिंदूर और अर्का लोहित, ये Chili की वैरायटी है। इसके अलावा एन पी छियालीस से और पूसा ज्वाला, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी हैं, इनको याद रखिएगा, ठीक। म्यूटेंट वैरायटी की बात करेंगे तो एम डी यू वन है। इसके अलावा एक कन्फ्यूजिंग वैरायटी है जिसे बोलते हैं आंध्रा ज्योति। आंध्रा ज्योति जो है मिर्च की वैरायटी है, ठीक, इसको इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक, कभी कभार एग्जाम में पूछी जा सकती है। अच्छा, पब्लिक सेक्टर हाइब्रिड की बात करें तो सी एच वन जो कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना, वहाँ पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से निकाला गया है, ठीक है, एक मेल स्टाइल लाइन से डेवलप किया गया है। एक इसकी वैरायटी है जिसमें कि फ्रूट रॉट रेसिस्टेंट है, जो फ्रूट रॉट रेसिस्टेंट वैरायटी है वो के टू है, ठीक है, कौन सी है, K two. Leaf curl resistant variety की बात करेंगे तो पूसा ज्वाला, पूसा सदाबहार और पंत सी वन है, ठीक है। आगे देखते हैं bacterial blight resistant variety Utkal Rashmi और अर्का गौरव है। और साथ ही साथ जो इसका इंडिया है, ठीक, इंडिया जो टोटल एक्सपोर्ट करता है Chili का पूरे वर्ल्ड में फोर परसेंट के आसपास करता है। भास्कर की अगर बात करें तो येलो एंथर टाइप वैरायटी है, ठीक, resistant to thrips and mites के प्रति, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। फ्लावर की opening five A M early morning होती है, ठीक, और ग्रीन और ड्राई Chili रेशियो का जो रेशियो है, है ना, ग्रीन और ड्राई Chili का वो टेन रेशियो वन रहता है, ठीक। साथ ही साथ जो ऑफ सीजन कैप्सिकम होता है उसके सप्लाई में जो हिमाचल प्रदेश है उसकी अच्छी खासी पोजीशन है, ठीक, मेरी फेवरेट जगह है हिमाचल प्रदेश, तो आपको भी अच्छा लगेगा, घूम के आइए, ठीक है। एक्सेस नाइट्रोजन की बात करेंगे तो excess of nitrogen with water stress blossom end rot of fruit of capsicum. हाँ, ज़्यादा अगर नाइट्रोजन हो जाएगी, वाटर स्ट्रेस हो जाएगा तो ब्लॉजम इन रॉट जो है वो लग जाता है कैप्सिकम में। वैसे तो ब्लॉजम इन रॉट टमाटो में ज़्यादा लगता है और कैल्शियम की कमी से लगता है, ठीक है। कुछ वैरायटियाँ ऐसी हैं जैसे जो वैरायटी जिनमें पेरिकार्प काफ़ी पतला होता है, सीड्स काफ़ी कम पाए जाते हैं, स्ट्रॉन्ग स्पाइक, ये जिसके स्पाइक काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, ये ड्राइंग के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है, ठीक। तो ये ओवरव्यू था बस क्रॉप का, जिसमें होता क्या है कि आपके लिए जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो बता देते हैं। जब भी आपको टाइम मिले तो ईयरफोन लगा के इन चीज़ों को बार बार सुनते रहें। इससे होगा क्या कि लास्ट तक आपको क्यूमुलेटिव रिवीजन करके आपको हर एक चीज़ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद हो जाएंगी। बाकी बेसिक टू हाई पढ़ने के लिए agri coaching chandigarh पे हम पढ़ा रहे हैं, आपको पूरी क्लास डिटेल में मिलेगी और हर एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर कराया जाता है। तो आपको कोई भी दिक्कत हो Akash 5 करके आप वहाँ पर जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ Instagram पर जुड़ने के लिए Akash Bajpai नाम से सर्च कीजिए और Instagram पर कोई भी समस्या बिना किसी रजिस्ट्रेशन के आप पूछ सकते हैं। ठीक है, telegram group के लिंक दे दी हमने, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके बेटा, राधे राधे, थैंक्स टू ऑल।